नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Copper MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने मैंने एक घंटे के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और पिछले पूरे हफ्ते हमने जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सिनेरियो देखा है, उसे देखते हुए हम ये सम, ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में वो कौन से लेवल हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं या नहीं, और आ, आने वाला टाइम इसमें एक अप ट्रेंड को कहाँ तक कंटिन्यू कर सकता है और डाउन ट्रेंड में कौन सा वो लेवल इंपॉर्टेंट होगा जिसके बाद मार्केट करेक्शन दिखानी शुरू कर सकता है और पूरा का पूरा व्यू हमारा किस तरीके का है। तो आइए शुरू करते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे Copper MCX का चार्ट। दोस्तों, अगर आप मेरे साथ लाइव सेशन में रहे होंगे तो एक प्राइस जिसका मैं जिसकी मैं बात करता था कॉपर में, आ, वो था 721.70, जिसके नीचे जब तक मार्केट था तब तक एक सेलिंग प्रेशर की हम उम्मीद कर सकते थे, पर इसके भी इंडिकेशन सेलिंग के थोड़े से ख़त्म हो चुके थे जब मार्केट ने इस तरीके की एक रिकवरी को दिखाया था और मार्केट यहाँ क्लोज हुआ था। ठीक है, तो पहली चीज़ के सेलिंग के जो आ, साइन थे वो ख़त्म हो रहे थे। अगर किसी ने शॉर्ट सेलिंग में होल्ड करा था तो ये एक प्राइस था जिसके ऊपर मार्केट में स्ट्रेंथ थी। मार्केट ओपन हुआ मेरे ख्याल से 727 के आसपास कहीं ओपन हुआ था और उसके बाद उस अपसाइड को मार्केट ने कंटिन्यू रखा। 740.50 लास्ट ट्रेडिंग प्राइस, एक ज़बरदस्त स्ट्रेंथ के साथ कॉपर ने अपने आप को कंटिन्यू रखा। ऑब्वियसली मार्केट में सेलिंग का कहीं पर कोई साइन नज़र नहीं आ रहा। आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, यहाँ पर भी उस ब्रेकआउट को मार्केट ने बहुत स्ट्रांगली दिखाया और प्राइसेस जो है 740 के ऊपर सक्सेसफुली अपने आप को होल्ड करने में कामयाब रहे हैं। यहाँ पर भी अगर हम देखें डेली टाइम फ्रेम पे मार्केट में करेक्शन और ये एक कंसोलिडेशन का पीरियड चल रहा था, एकदम से एक रिकवरी, रिकवरी स्ट्रेंथ में और 741.15 इसका क्लोजिंग प्राइस। आने वाले टाइम में हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? देखिए, पहली चीज़ के कॉपर में एक स्ट्रेंथ है जो अभी तक बनी हुई है। मंडे का दिन कैसा हो सकता है? देखिए, गैप अप ओपनिंग हो या गैप डाउन ओपनिंग हो, हो सकता है कि मार्केट अपने लास्ट हाई को ब्रेक करने की कोशिश करेगा। लास्ट हाई मैं बात कर रहा हूँ, ये जो इसका फ्राइडे का हाई था ये था 743.75, ठीक है। इसे मार्केट टेस्ट करने की कोशिश कर सकता है जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, मतलब, और ये भी हो सकता है कि मार्केट गैप अप ओपनिंग के साथ अपनी शुरुआत करे। ऊपर में जहाँ पर अब एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल नज़र आ रहा है वो कहाँ पर है? वो है 762, ठीक है। अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं, या तो 762 ये लगभग यहाँ पर ये प्राइस, या तो आप उसके ऊपर क्लोजिंग क्लोज होने का वेट करें फ्रेश एंट्री के लिए बाइंग साइड में। दूसरी चीज़, आप यहाँ कहीं सेल करते हैं या फिर मार्केट में मंडे को सेल करते हैं तो आपको 762 के ऊपर क्लोजिंग बेसिस का आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए।
देखिए, एक चीज़ और मैं समझ रहा हूँ कि Copper में पोजिशनल बाइंग नहीं रह सकती, बहुत जल्दी मार्केट एक करेक्शन दिखा सकता है, जिसके चांसेस इसलिए हैं क्योंकि Copper ने एकदम से जो बाइंग दिखाई है उसका होल्ड करना मार्केट ओवरबॉट कंडीशन में नज़र आ रहा है, तो आ, कहीं ना कहीं उसका असर धीरे धीरे मंडे को नहीं ट्यूसडे तक शायद हमें चार्ट्स पे देखना शुरू हो जाए। अभी मार्केट एक फेज़ में एंटर करेगा कंसोलिडेशन का, उसके बाद धीरे से नीचे के लिए एक डाउन साइड इंडिकेशन दिखाएगा, फिर मार्केट नीचे आ सकता है। मेरा व्यू डाउन साइड का बिल्कुल नहीं है, पर इस चीज़ के थोड़ी एक्सपेक्टेशन इसलिए है क्योंकि मार्केट अपने रेजिस्टेंस लेवल के कहीं ना कहीं नज़दीक पहुंचा हुआ है। अभी बीस रुपये की हम एक और अपसाइड मैक्सिमम देख सकते हैं, उसके नीचे अगर मार्केट बना रहता है, कंसोलिडेट होना शुरू हो जाता है, तो करेक्शन के चांसेस बन जाएंगे। ठीक है, डाउन साइड में अभी कोई ऐसा मेजर लेवल नहीं है क्योंकि मंडे का टाइम ऐसा रह सकता है। देखिए, उसका मैं आपको रीज़न बताता हूँ। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे भी अगर हम देखें, ये स्ट्रेट अप ट्रेंड, यहाँ पर अगर मंडे को मार्केट इस तरीके से आता है, फिर से मार्केट रिकवरी दिखा देगा, तो अभी किसी भी एक पार्टिकुलर रेंज में मार्केट कंसोलिडेट करने की कोशिश करेगा। अभी के हिसाब से अगर हम बात करें तो 731 वो प्राइस है जिसके नीचे मार्केट में करेक्शन स्टार्ट हो सकती है, पर आ, कुछ ऐसी उम्मीद करना बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है और ख़ास तौर से मंडे को फ्रेश सेलिंग करना भी गलत रहेगा। मार्केट को समय दें उसे खुद कंसोलिडेट होने का, उसके बाद हम एक फ्रेश व्यू लेकर सामने आएंगे। कंसोलिडेट होने के बाद कि हमें क्या करना चाहिए, सेलिंग के लिए कौन सा लेवल अच्छा हो सकता है। अभी सेलिंग के लिए भी कोई लेवल अच्छा नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा वेट करें शॉर्ट सेलर्स और जो लॉन्ग पोजीशन होल्डर हैं उनके लिए अभी का जो स्टॉप लॉस है, जो नियरेस्ट लेवल है वो 731 है। ठीक है, तो ये था मेरा Copper MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।